Hello friends, welcome to YouTube channel EDUCATION NIKETAN। आज की इस वीडियो में हम छियासठवीं BPSC HISTORY OPTIONAL की मार्कशीट की एनालिसिस करेंगे और देखेंगे कि इस बार हिस्ट्री ऑप्शनल का परफॉर्मेंस कैसा रहा है। तो चलिए शुरू करते हैं। लगभग 15 से 18 मार्कशीट हैं। ये जिनकी मार्कशीट है उन्हें जीएस पेपर 1 में एक सौ इक्यावन, जीएस पेपर 1 और 2 के मार्क हम इसलिए देखते हैं कि उसके अनुपात में जिनका जो ऑप्शनल पेपर है उसमें इनके अंक प्राप्त हुए हैं या नहीं हुए हैं। जीएस पेपर 2 में काफ़ी स्ट्रिक्ट मार्किंग हुई है। हिस्ट्री में इन्हें 160 अंक मिले हैं। जीएस के अंक के साथ अगर कंपैरिजन करें तो ये अंक कम नहीं है, आप इसको एवरेज कह सकते हैं। जिनका लैंग्वेज पता है, साथ साथ हम लैंग्वेज आपको बताते रहेंगे कि इनका माध्यम क्या था। अगली जो मार्कशीट है जीएस पेपर 1 में एक सौ चौवन, पेपर 2 में 103 और हिस्ट्री ऑप्शन में इन्हें मिले हैं 157 अंक। अगली जो मार्कशीट है जीएस पेपर 1 189 यानी कि औसम अंक है। पेपर 2 121, यह भी ख़राब नहीं है इस बार की मार्किंग की अनुसार अगर इसे देखा जाए तो। लेकिन हिस्ट्री ऑप्शनल में इन्हें मिले हैं 156 अंक, यानी कि इनके जीएस पेपर 1 और पेपर 2 के मार्क्स को इनका हिस्ट्री के मार्क्स जस्टिफाई नहीं करता है। लास्ट में हम कंक्लूजन के रूप में बताएंगे कि इसका परफॉर्मेंस इस सब्जेक्ट का औसत रहा है या औसत से ऊपर रहा है। अगली जो मार्कशीट है जीएस पेपर 1 में 172 अंक, जीएस पेपर 2 में 150 अंक और हिस्ट्री ऑप्शनल में एक सौ अंठावन अंक, यानी जीएस पेपर 1 और पेपर 2 के अंक के आधार पर अगर हम इनके ऑप्शनल का मूल्यांकन करें तो उस अनुपात में भी ऑप्शनल का अंक कम है, क्योंकि जिसे पेपर 2 में 150 अंक मिले हैं आप मान सकते हैं कि औसम अंक है, क्योंकि पेपर 2 की मार्किंग बहुत ही टफ हुई है इस बार। ये मुकुल कुमार की मार्कशीट है, इन्हें हिस्ट्री में 159, जीएस पेपर 1 में 133, पेपर 2 में 145, डीआई में इन्हें कम अंक मिले होंगे तभी पेपर 1 में इतने कम अंक इन्हें प्राप्त हुए हैं, जबकि पेपर 2 में इन्हें अच्छे अंक मिले हैं। हिस्ट्री ऑप्शनल 159, पेपर 1 129, पेपर 2 128, हिस्ट्री ऑप्शनल 150 अंक।
GS paper one 148, GS paper two 103, optional 131। यानी कि आप देख सकते हैं इतने मार्कशीट में आपके साथ साझा कर रहा हूँ, लेकिन किसी भी मार्कशीट में 190, 195 के वाले अंक नहीं दिखाई दे रहे हैं। दो छात्र मिले हैं जिनके 180 के करीब अंक आए हैं, लेकिन उन्होंने मार्कशीट अपना साझा नहीं किया है, इसलिए उसकी हम ऑथेंटिसिटी की पुष्टि नहीं करते हैं। इन्हें जीएस पेपर वन में 189, पेपर टू में 126 और ऑप्शनल में 164 अंक प्राप्त हुए हैं। यानी कि जीएस पेपर वन की तुलना में इनके ऑप्शनल के अंक अनु, उस अनुपात में नहीं है। अगर इन्हें ऑप्शनल में भी अगर उसी अनुपात में 190 के करीब अंक प्राप्त होते तो इनकी रैंक कुछ और होती और ये टॉप 20 या टॉप 30 में शामिल हो सकते थे। बहुत सारे छात्रों की तरफ से एलएसडब्ल्यू और हिंदी लिटरेचर ये दो ऑप्शनल की मार्कशीट एनालिसिस करने की रिक्वेस्ट आ रही है। आपसे अनुरोध है कि आप एल एस डब्ल्यू के मार्कशीट साझा करें हमारे साथ, क्योंकि एल एस डब्ल्यू के मात्र हमारे पास तीन से चार मार्कशीट है, जिसके आधार पर एनालिसिस करना मुश्किल है। तो अगर आपका एल एस डब्ल्यू ऑप्शनल है, आप चाहते हैं कि इसकी एनालिसिस हम आपके साथ साझा करें, तो अधिक से अधिक आप nine five eight two two eight seven six two four पे मार्कशीट साझा करें। साथ में मीडियम ज़रूर बताएं ताकि एनालिसिस में सुविधा हो। हिंदी लिटरेचर के भी अगर छात्र हैं तो आप साझा कर सकते हैं। वैसे हिंदी लिटरेचर के हमारे पास सात से आठ मार्कशीट है, लेकिन फिर भी अगर आप साझा करें तो एनालिसिस और आसान हो जाएगी। धन्यवाद।